कर्नाटक चुनाव में congress की जीत के बाद में maharashtra का सियासी पारा गरमाता दिख रहा है। maharashtra के बयान वीर संजय राउत की एक बार फिर से जीभ फिसली है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह को लेकर विवादित बयान दे बैठे हैं, जिसकी वजह से उनकी चारों तरफ जमकर के आलोचना हो रही है। बड़बोले बयान देने वाले संजय राउत ने चुनावी नतीजों के बाद कहा है कि कर्नाटक की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को दरअसल लात मारी है। संजय राउत यही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि मोदी से लेकर के शाह तक चुनाव ने रैलियां की हैं, लेकिन जनता ने BJP को जोर की लात मारी। संजय राउत के इस विवादित बयान की वजह से वो चौतरफा घिरते हुए दिखाई दे रहे हैं। आलम यह है कि राउत कर्नाटक चुनाव के नतीजों की तर्ज पर आगामी लोकसभा चुनाव के नतीजों को जोड़ करके देख रहे हैं और सपना देख रहे हैं कि विधानसभा चुनाव की ही तरह हम मोदी को लोकसभा चुनाव में भी हराएंगे। संजय राउत ने दावा किया कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि इस बार कर्नाटक में वही हुआ जो साल 2024 में लोकसभा चुनाव में होगा, तब भी तस्वीर यही रहेगी। संजय राउत ने कहा कि कर्नाटक में लोकतंत्र की कहानी काम आई है, क्योंकि कर्नाटक की जनता ने खोखे सरकार के लोगों को लात मारी है। चुनावी नतीजों पर संजय राउत की फिसलती जुबान और बिगड़े बोल पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।